हेलो जी, नमस्कार, कैसे हैं आप सब? तो इस वीडियो में हम vitamin A के कुछ बेहतरीन सोर्स के ऊपर चर्चा करेंगे। vitamin A एक फैट सोलबल रसायन है। लोग इसे सीरियस नहीं लेते हैं और शरीर में कमी होने पर बहुत सारी समस्याओं का सामना करना पड़ता है। तो इसीलिए मैंने इस वीडियो में vitamin A के कुछ बेहतरीन सोर्स का जिक्र किया है ताकि आप सब vitamin A को अच्छी तरह से समझ सकें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जो हमारा नंबर वन सोर्स है वो है lamb liver. Lamb liver vitamin A का बहुत ज़्यादा अच्छा स्रोत है। इसमें आपको 100 ग्राम लीवर में सतहत्तर अस्सी एम सी जी का रेटिनल मिल जाता है, जो कि बहुत बड़ी मात्रा है। तो दोस्तों, मुझे नहीं लगता vitamin A के लिए इससे अच्छा कोई स्रोत हो सकता है। तो अगर आप अपनी vitamin A की कमी को पूरा करना चाहते हैं तो लैम्ब लीवर अपने डाइट में शामिल करना शुरू कर दीजिए। तो दोस्तों चलिए हम दूसरे स्रोत को देखते हैं। तो जो हमारा दूसरा स्रोत है वो है बीफ लीवर। दोस्तों बीफ लीवर को क्यों मैंने नंबर दूसरे सोर्स पे रखा है, क्योंकि 100 ग्राम पका हुआ बीफ लीवर में तकरीबन सतहत्तर सौ तीस एम सी जी का रेटिनल आप सबको मिल जाता है, जो कि एक बहुत बड़ी मात्रा है। दोस्तों आप सबके जानकारी के लिए बता दूं कि पुरुषों को हर रोज़ 900 M C G vitamin A की आवश्यकता रहती है, वहीं महिलाओं को हर रोज़ 700 M C G vitamin A की आवश्यकता रहती है। तीसरे नंबर पर है cod liver oil. Guys 14 gram cod liver oil में 4080 M C G vitamin A मौजूद होता है, जो कि एक बहुत अच्छी मात्रा है। गाइज चौथे नंबर पे है सैल्मन फिश। 100 ग्राम पके हुए सैल्मन फिश से आप उनहत्तर M C G vitamin A पा सकते हैं। गाइज हमारा अगला सोर्स है बटर। एक टेबल स्पून यानी कि 14 ग्राम बटर में पंचानवे एम सी जी के आसपास vitamin A उपलब्ध रहता है। vitamin A का अगला सोर्स है एग। दोस्तों एक 50 ग्राम बड़ा सा उबले हुए अंडे में पचहत्तर एम सी जी रेटिनल मौजूद होता है, यानी कि पचहत्तर M C G vitamin A मौजूद होता है, जो कि एक बहुत अच्छी क्वांटिटी है गाइज। उसी के साथ नंबर सातवें सोर्स पे रखा गया है मिल्क को, यानी कि दूध को। गाइज मिल्क वैसे तो एक कंप्लीट फूड है, इसमें सभी के सभी पोषक तत्व अच्छी मात्रा में मौजूद होते हैं। वहीं vitamin A की बात की जाए तो इसमें एक कप यानी दो सौ सैंतीस एम एल में छिहत्तर M C G vitamin A मौजूद रहता है, तो ये बहुत बढ़िया बात है। तो गाइज जो हमारा अगला सोर्स है वो है स्वीट पोटैटो यानी कि गंजी। गाइज एक कप यानी कि 200 ग्राम स्वीट पोटैटो से तकरीबन आप 1920 M C G vitamin A पा सकते हैं, जो कि बहुत अच्छी मात्रा है गाइज। अगर आप वेज हैं यानी कि वेजिटेरियन हैं, शाकाहारी हैं, तो आप स्वीट पोटैटो का सेवन करके vitamin A की आवश्यकता पूरा कर सकते हैं। तो गाइज जो हमारा अगला सोर्स है वो है केल। गाइज एक कप यानी कि 118 ग्राम पके हुए केल में एक सौ बहत्तर M C G vitamin A मौजूद रहता है। तो अगर आपको अपनी कमी को पूरा करना है तो आप केल भी खा सकते हैं। तो दोस्तों दसवें नंबर सोर्स पे है हमारा स्पिनच। एक कप यानी कि 180 ग्राम स्पिनच, पके हुए स्पिनच में नौ सौ तिरालीस M C G vitamin A मौजूद रहता है। तो गाइज अगर आपको अपनी कमी को पूरा करना है तो आप स्पिनच यानी कि साग भी खा सकते हैं, स्पेशली जो लोग शाकाहारी हैं उनके लिए है।
तो दोस्तों ये थी हमारी vitamin A के कुछ बेहतरीन सोर्स। आशा है कि आप सबको समझ में आया होगा। तो दोस्तों अगर आप सबको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आप सब ऐसी ही महत्वपूर्ण जानकारी मिस ना करें। तो गाइज आज के लिए विदा लेते हैं। नमस्कार, जय हिंद, धन्यवाद।